हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel physics classes में। जैसा आपको पता है कि हमने स्टार्ट किया हुआ है एक सीरीज जिसमें हम physics के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं। कौन से इम्पोर्टेंट? जो आपके कंपटीशन में पूछे हुए हैं, जैसे UPSI हो गया, सीजीएल हो गया, जितने भी आपके एग्जाम हुए हैं, कांस्टेबल हो गया, इन सभी एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो क्वेश्चन हम, हम यहाँ पर पढ़ते हैं। ठीक है, तो जितने भी क्वेश्चन आए हैं ये आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा मदद करेंगे। इससे पहले भी मैंने एक दो वीडियो बनाई हुई है, इसमें आप देख सकते हैं यूनिट एंड डायमेंशन पर बनाई हुई है, एक ही इसी तरह के शॉर्ट क्वेश्चन की मैंने बनाई हुई थी, अभी बनाई है हाल फिलहाल में ही, आप उसको देख सकते हैं, मापन नाम से वो पड़ी हुई है इसी प्लेलिस्ट में। ठीक है, तो अब हम स्टार्ट करते हैं आज की हमारा ये दूसरी क्लास है अपने कंपटीशन के physics की, जिसमें हम बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन को देखते हैं कि किस तरह से वे क्वेश्चन हमारे पास हम उनको करेंगे, क्या अचीवमेंट, क्या आप इनको प्रोसेस अपनाते हैं इनको सोल्व करने के लिए। सबसे पहले ऊष्मा का नाम, उस चैप्टर का नाम है ऊष्मा। ठीक है, ऊष्मा में आपको थोड़ा सा मैं समझा देता हूँ ऊष्मा क्या होता है। देखिए ऊष्मा आप पढ़ेंगे ऊष्मा के बारे में यहाँ पर, तो ऊष्मा स्थानांतरण की विधियाँ आएंगी। इसमें क्या क्या विधियां होती हैं ऊष्मा स्थानांतरण की। जो आपके पास ऊष्मा है उसके स्थानांतरण की तीन विधियां हैं। कितनी विधियां हैं? तीन। एक विकिरण, एक चालन और एक संवहन। विकिरण, चालन और संवहन। मान लीजिए एक बर्तन है, इस बर्तन के अंदर पानी उबल रहा है। क्या उबल रहा है? पानी। ठीक है, और यहाँ पर आपने गैस जलाई हुई है इस तरह से। तो अब इसमें हम कैसे समझते हैं? सबसे पहले विकिरण समझते हैं। विकिरण मतलब जो हमें सूर्य से प्रकाश मिलता है, जिसको चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, वो आपका विकिरण है। चालन क्या है? ये जो बर्तन है, बर्तन का गर्म होना, ये चालन की विधि के द्वारा हो रहा है। और संवहन मतलब जो पानी उबल रहा है वो संवहन विधि के द्वारा हो रहा है। तो सबसे पहले हम उसमें क्वेश्चन देखते हैं, ठोस पदार्थों में ऊष्मा स्थानांतरण की प्रक्रिया को किसके रूप में जाना जाता है? देखिए विकिरण, विकिरण का मतलब सूर्य से प्रकाश यहाँ पर आ रहा है बिना किसी माध्यम के, तो विकिरण तो नहीं है। उसके बाद हम देखेंगे संवहन। संवहन आपका द्रवों में होता है मेनली। किसमें होता है? द्रव में। उसने क्वेश्चन में पूछा है ठोस पदार्थ में, तो ठोस ऊष्मारोधन तो होगा ही नहीं। ठोस पदार्थों में ऊष्मा का जो स्थानांतरण है वो चालन यानी कि कंडक्शन किस विधि के द्वारा होगा? उस विधि का नाम होगा कंडक्शन। तो ठोस पदार्थों में ऊष्मा का स्थानांतरण चालन विधि द्वारा होता है और द्रवों में ऊष्मा का स्थानांतरण आपका किसके द्वारा होता है? ऊष्मा का स्थानांतरण संवहन प्रक्रिया के द्वारा होता है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो।
तो क्वेश्चन नंबर दो है, वायुमंडल के ऊर्ध्व तापन की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? आप देख सकते हैं UPSI 2021 में पूछा हुआ है। तो वायुमंडल का जो ऊर्ध्व तापन है उसकी प्रक्रिया आपकी संवहन कहलाती है। संवहन का मतलब होता है कन्वेक्शन। क्या होता है? कन्वेक्शन। तो जो वायुमंडल है उसके ऊर्ध्व तापन की प्रक्रिया क्या कहलाती है आपकी? ऊर्ध्व तापन की प्रक्रिया आपकी संवहन कहलाती है। यह जो प्रक्रिया है, जो आपकी पृथ्वी है, वो पृथ्वी के जो संपर्क में गर्म हवा आएगी और वो जो गर्म हवा होगी वो गर्म हवा ऊपर उठने लगती है, जिसके कारण जो आपका वायुमंडल है उस वायुमंडल की गर्मी क्या होती है? फैलने लगती है। दोबारा समझ लीजिए, ये वो प्रक्रिया होती है ऊर्ध्व तापन की कि जो आपके पास पृथ्वी के संपर्क में दोनों तरह की हवा आएंगी, गर्म और ठंडी, तो जो गर्म हवा है वो हल्की होती है तो वो हवा ऊपर उठने लगती है। उसी प्रक्रिया को यहाँ पूछ रहा है ऊर्ध्व तापन। और गर्म हवा ऊपर उठेगी तो इसका मतलब जो पृथ्वी है, जो वायुमंडल है, वो ऊपर की तरफ से गर्म होगा। ये प्रक्रिया किसके द्वारा होती है? कन्वेक्शन। किसके द्वारा होती है? कन्वेक्शन। जो द्रव है आपके और गैस है, उसमें जो प्रवाह होता है ऊष्मा का, वो किसके द्वारा होता है? संवहन। क्वेश्चन नंबर तीन, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा वायु में जलवाष्प जल की बूंदों में परिवर्तित होती है कहलाती है। इंपॉर्टेंट है, एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा वायु में जो जलवाष्प है, यानी कि जो आपका वाटर वाटर वेपर्स प्रेजेंट है आपके एटमॉस्फेयर में, वो जल की बूंदों में परिवर्तित हो जाती है। सिंपल सिंपल यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो आपके पास गैस है, गैस का द्रव में बदलना क्या कहलाता है। सिंपल सिंपल ये पूछा है उसने कि गैस का द्रव में बदलना क्या कहलाता है। देखो वाष्पीकरण में क्या होगा, वाष्पीकरण में जो आपके पास द्रव होगा वो किस में बदल जाएगा? गैस में। चारों मैं आपको समझा देता हूं। वाष्पीकरण में द्रव किस में बदलता है? गैस में। ऊर्ध्वपातन में ठोस पदार्थ बिना द्रव में परिवर्तित हुए सीधे गैस अवस्था में या वाष्प अवस्था में परिवर्तित हो जाता है। संघनन में क्या होता है, जो आपके पास गैस है, संघनन यानी कि कंडेंसेशन, जो आपके पास गैस है वो गैस परिवर्तित हो जाती है द्रव अवस्था में। और विसरण में, विसरण तो डिफ्यूजन होता है, इसमें दो गैसें मिलती हैं। जैसे आपने देखा होगा अगर आप अगरबत्ती जला दें यहाँ पर, तो अगरबत्ती की जो वायु है वो आपकी एटमॉस्फेयर में मिल जाएगी और आपकी दूर तक खुशबू आपको उसकी सुंघाई दे जाएगी।
तो इस तरह से आप देखेंगे, उसने पूछा है जल वाष्प जल की बूंद में बदल रही है, यानी कि वाष्प यानी कि गैस द्रव में बदल रहा है, तो इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, जिसका नाम होगा संघनन। संघनन यानी कि ठंडा होना, यानी कि जो आपकी गैस होगी वो गैस किसमें बदल जाएगी, द्रव में, यानी कि जल वाष्प किसमें बदल जाएगी, आपकी जल की छोटी छोटी बूंदों में। चलिए उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार, वाष्पीकरण के फलस्वरूप। देखिए वाष्पीकरण क्या होता है मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले वाष्पीकरण एक ऐसी क्रिया होती है जिसमें आपका द्रव, अगर आप पानी रहे, पानी को गर्म करें तो गर्म करने पर ये जो द्रव है ये किस अवस्था में बदलने लगता है, गैस अवस्था में। यानी कि अगर पानी लें आप, पानी पानी को गर्म करने पर यह किस अवस्था में बदलने लगता है, वाष्प अवस्था में। इसी प्रोसेस को बोलते हैं हम वाष्पीकरण। क्या बोलते हैं, वाष्पीकरण, यानी कि इवेपोरेशन, इवेपोरेशन इसको बोला जाता है। अब वाष्पीकरण के फलस्वरूप क्या होता है ये आपको बताना है। सबसे पहला, तापमान और दाब में रैंडम यादृच्छिक मतलब रैंडम वृद्धि। दूसरा है शीतलन, शीतलन का मतलब होता है कूलिंग। तीसरा टेम्परेचर में वृद्धि यानी कि तापमान में वृद्धि होती है। और चौथा तापन। क्या इसका सही आंसर है आपको बताना है। तो आपने सुना होगा कि एक गर्मी पड़ती है मई जून की, उस जून में, मई जून की गर्मी में आपका शरीर ठंडा लगता है, आपको पसीने आते हैं, लेकिन वाष्पीकरण इतना ज़्यादा होता है, इतना ज़्यादा होता है कि आपकी जो स्किन है वो आपको ठंडी महसूस होती है। वहीं जुलाई अगस्त की गर्मी बहुत खतरनाक मानी जाती है, उसमें वाष्पीकरण की दर बहुत कम हो जाती है, सारा का सारा पसीना आपके शरीर पर लगा रहता है, कपड़े जल्दी से नहीं सूखते। इसके विपरीत आप मई जून की गर्मी में कपड़े आसानी से सूखते हैं। यानी कि जब वाष्पीकरण होता है तो वाष्पीकरण होने पर आपको ठंडक महसूस होगी, यानी कि शीतलन महसूस होती है। इसलिए वाष्पीकरण के कारण क्या होता है, शीतलन आपको महसूस होगी। क्या महसूस होगी, शीतलन महसूस होगी। ठीक है, तो इसका आंसर आपका होगा कूलिंग या शीतलन। क्वेश्चन नंबर पांच, क्वेश्चन नंबर पांच पढ़ते हैं। जिस ताप पर वायु में जलवाष्प संघनित होना शुरू हो जाती है उसे क्या कहा जाता है? मतलब एक ऐसा तापमान आपको बताना है जिसमें वायु के अंदर जलवाष्प है, यानी कि जो वाष्प है वो संघनित होना शुरू हो जाती है। संघनित का मतलब ठंडा, संघनित का मतलब बेसिकली क्या होता है, वो वाष्प से द्रव अवस्था में आने लगती है। तो वाष्प से द्रव अवस्था में अगर वो आएगी तो क्या होगा, इस प्रोसेस को आपको बताना है क्या कहा जाता है। तो उस पॉइंट को हम बोलते हैं ड्यू पॉइंट, यानी कि ओसांक। क्या बोलते हैं, ड्यू पॉइंट, यानी कि उस पॉइंट को बोला जाता है ओसांक। तो ओसांक वो पॉइंट होता है जिस पॉइंट पर जल वाष्प संघनित होना क्या हो जाती है, स्टार्ट हो जाती है, यानी कि गैस द्रव अवस्था में बदलना प्रारंभ कर देती है।
Next question, question number six, शीतलन प्रक्रिया द्वारा गैस को द्रव में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो अभी मैंने आपको बताया कि गैस को द्रव में बदलने की प्रक्रिया संघनन कहलाती है। देखो एक टेबल मैं आपको बता देता हूं पूरी की पूरी, इसको आपको याद रखना है। कैसे आप याद रखेंगे? मान लीजिए आपके तीन प्रोसेस हैं, ठोस, द्रव, एक मिनट, ठोस, द्रव और गैस। ये तीन पदार्थ की अवस्थाएं होती हैं, ठोस, द्रव और गैस। जब कोई पदार्थ ठोस अवस्था से, किस अवस्था से? ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में बदलता है तो इस प्रक्रिया को बोलते हैं गलन। क्या बोलते हैं? गलन। जब कोई ठोस पदार्थ गर्म होकर द्रव अवस्था में बदलता है तो इस प्रक्रिया को बोलते हैं हम गलन। क्या बोलते हैं? गलन। और जब कोई द्रव गर्म होकर गैस अवस्था में बदलता है तो इस प्रक्रिया को बोला जाता है वाष्पीकरण। क्या बोला जाता है? वाष्पीकरण। और जब कोई ठोस सीधा गैस अवस्था में बदल जाए तो इस प्रक्रिया को बोला जाता है क्या? ऊर्ध्वपातन। क्या बोला जाता है? ऊर्ध्वपातन। तो ये तो तीन स्टेप आपने पढ़ लिए, गलन, वाष्पीकरण और ऊर्ध्वपातन। इसके अतिरिक्त तीन और आपको पढ़ने हैं। सबसे पहले अगर कोई आपके पास गैस है, वो गैस कन्वर्ट हो जाए आपकी द्रव में, तो इस कंडीशन को बोला जाता है संघनन। क्या बोला जाता है? संघनन, यानी कि कंडेंसेशन। क्या बोला जाता है? संघनन या कंडेंसेशन। और जब कोई पानी आप लें, द्रव अवस्था से ठोस अवस्था में बदल दें, तो उसको बोलते हैं जमना, यानी कि फ्रीजिंग। क्या बोलते हैं? जमना, यानी कि फ्रीजिंग। और उसके बाद अगर आप किसी पदार्थ को सीधे गैस अवस्था से ठोस अवस्था में बदल रहे हैं तो इस प्रक्रिया को बोला जाता है क्या? निक्षेपण। क्या कहलाती है? निक्षेपण। तो ये आपको याद रखना है कि अगर आप ठोस से द्रव में बदलते हैं, ठोस से द्रव में बदलते हैं तो इसको बोलते हैं गलन, द्रव से ठोस में बदलते हैं तो जमना, द्रव से गैस में बदलते हैं तो वाष्पीकरण, गैस से द्रव में बदलते हैं तो संघनन, ठोस से सीधा गैस में बदलते हैं तो ऊर्ध्वपातन, और गैस से सीधा ठोस में बदलते हैं तो इसे बोलते हैं हम निक्षेपण। तो ये आपको याद रखना है, पूरे चैप्टर में आपके काम आएगी। संगलन अभी मैंने आपको पढ़ाया, यानी कि गलना। क्या कहलाते हैं? गलना, यानी कि जो ठोस होता है वो ठोस कन्वर्ट हो जाता है किस अवस्था में? द्रव में। संघनन, जो आपके पास गैस होगी, वाष्प होगी, वो किस में परिवर्तित हो जाती है? द्रव में, और यही पूछा था। ऊर्ध्वपातन, जो आपका ठोस होगा वो ठोस सीधा किस में बदल जाएगा? गैस में। और हिमीकरण यानी कि जमना, यानी कि द्रव जो है वो सीधा किस में चला जाएगा? ठोस अवस्था में। तो इस तरह से आपको ये रिमेंबर रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सात, हवा में विद्यमान जलवाष्प को डैश के रूप के के रूप में जाना जाता है। जो हवा के अंदर विद्यमान होती है, आपको पता है जो आपके पास एयर होती है, हवा, उसके अंदर आपकी वाटर वेपर्स मौजूद होती है। तो उस वाटर वाटर वेपर्स को किसके रूप में जाना जाता है, ये आपको बताना है। ओलो के रूप में, आर्द्रता के रूप में, हिमपात के रूप में या वायुदाब के रूप में। तो आपने एक वर्ड सुना होगा ह्यूमिडिटी, कि आज ह्यूमिडिटी कितनी है। तो ह्यूमिडिटी बेसिकली क्या बताता है कि वायु के अंदर जो आपके पास वायु है या हवा है उसके अंदर कितनी जलवाष्प मौजूद है, कितने जल की मात्रा मौजूद है, वो बताता है आपकी आर्द्रता या ह्यूमिडिटी। अगर आप देखेंगे कि जैसे अब बारिश का मौसम चल रहा है तो आप देखेंगे 96% ह्यूमिडिटी है। इसका मतलब समझ लीजिए 96% ह्यूमिडिटी का मतलब क्या होता है। बहुत से बच्चे कंफ्यूज होते हैं क्या होती है ह्यूमिडिटी। तो क्या होता है, ये आपकी पृथ्वी है, इसके ऊपर वायु के कण हैं, तो इनके पास यहाँ मान लीजिए पृथ्वी पर जल है, तो ये जल को क्या करते हैं, वाष्पीकरण की प्रक्रिया द्वारा उड़ा लेते हैं, अपने पास स्टोर कर लेते हैं। लेकिन आपको मैं कहूँ आपको खाना खाना है तो आपको खाने के पास ले जाऊँ, दावत में ले जाऊँ, कहीं भी दावत में ले जाऊँ, तो आप समझिए कहूँ खाइए, क्या आप कितना भी खा, सब कुछ खा जाएंगे क्या आप? क्वेश्चन है, आप सब कुछ खा जाएंगे? आंसर है नहीं खा सकते आप, आपकी एक लिमिट होती है। उसी तरह से जो आपके पास हवा होती है, वायु होती है, वायु के जो कण होते हैं उनको जो पानी उठाना है पृथ्वी की सतह से, उसकी एक लिमिट होती है। ऐसा नहीं है कि सारे के सारे पानी को उठा लेंगे, यानी कि जो कण है हवा के, उसको, उसके पास एक लिमिट होती है पानी को उठाने की। अब 96 ह्यूमिडिटी का मतलब है कि उसने अपनी उस कैपेसिटी का 96% पानी को उठा लिया, केवल 4% क्या है, 4% कमी है। अगर 100% ह्यूमिडिटी हो गई, मतलब अब वायु के कण कोई भी पानी को नहीं उठा सकते। आप जैसे कपड़े सुबह को डालेंगे तार पर सूखने के लिए, वैसे ही कपड़े आप शाम को वो मिल जाएंगे। मतलब अगर ह्यूमिडिटी नहीं होगी, सॉरी, अगर ह्यूमिडिटी होगी, पूरी होगी 100%, तो वाष्पीकरण की प्रक्रिया नहीं होती। तो समझ में आ गया, हवा में जो विद्यमान जलवाष्प है उसको हम आर्द्रता या ह्यूमिडिटी के रूप में जानते हैं। उसके बाद तापमान मापने के लिए उपयोग में लाए जाने वाला उपकरण है। तापमान को मापने के लिए उपयोग में लाए जाने वाले उपकरण का आपको नाम बताना है, क्या उपकरण वो है। ठीक है, देखते हैं इसके ऑप्शन। तो ताप को नापने के लिए आप सभी को पता होगा, सबसे आसान क्वेश्चन है, ताप को मापने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? थर्मामीटर। किसका प्रयोग करते हैं? थर्मोमीटर का प्रयोग करते हैं ताप को मापने के लिए।
तो जो आपके पास ऑडियोमीटर होता है, उस ऑडियोमीटर से आप ध्वनि की तीव्रता नापते हैं। क्या नापते हैं? ध्वनि की तीव्रता नापने के लिए प्रयोग किया जाता है किसका? ऑडियोमीटर का। इसके अलग जो एनीमोमीटर है, एनीमोमीटर आप जो हवा है, वायु है, वायु की गति और दिशा को मापने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। किस किस को? जो हवा है उसकी गति और दिशा को मापता है आपके पास एनीमोमीटर। और ब्यूरेट आपने केमिस्ट्री में सुना होगा कि जो आपके पास ब्यूरेट होता है, क्या होता है? ब्यूरेट। वो ब्यूरेट आपने एक देखा होगा परखनली टाइप में होता है जिसमें आप टाइट्रेशन करते थे। अगर कोई साइंस का बच्चा है वो जानता होगा कि ब्यूरेट क्या होता है। तो ब्यूरेट का प्रयोग किया जाता है वॉल्यूम यानी कि आयतन मापने में। किसमें? आयतन मापने में। तो इस तरह से आपने देखा question number eight. Question number nine, Fahrenheit में जल का क्वथनांक कितना होता है? सबसे पहले आपको याद रखना है जो जल होता है, जल, वो जल 100 डिग्री सेल्सियस पर उबल जाता है, यानी कि क्वथनांक कितना होता है उसका? 100 डिग्री सेल्सियस। और गलनांक, गलनांक होता है उसका 0 डिग्री सेल्सियस। उसने किसकी बात की है? क्वथनांक की, वो भी फारेनहाइट में। तो आपको एक रिलेशन याद रखना है, सी बटे पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटे नौ बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर बटे पाँच बराबर आर बटे फोर, आर अपॉन फोर। ये आपके पास फॉर्मूला है तापमान के विभिन्न पैमानों का। ताप के विभिन्न पैमाने कौन-कौन से होते हैं आपके? सेल्सियस, फारेनहाइट, केल्विन और र्यूमर। ये आपके ताप के पैमाने हैं। इनमें जो संबंध होता है वो मैंने बोर्ड पर आपको लिख दिया, सामने आपको दिख रहा होगा कि ये बोर्ड पर क्या लिखा हुआ है, फॉर्मूला लिखा हुआ है। अब आपको सेल्सियस में वैल्यू पता है कितनी, हंड्रेड अपॉन फाइव। किसमें पूछा है? फारेनहाइट में, तो फारेनहाइट यूज करेंगे। ये रहा फारेनहाइट, एफ माइनस बत्तीस बटे नौ। सोल्व करेंगे इसको, नौ की गुना इधर नौ सौ बराबर फाइव एफ माइनस एक सौ साठ। उसके बाद नौ सौ एक हज़ार साठ बराबर पाँच एफ, तो एफ का माना जाएगा फारेनहाइट का एक हज़ार साठ बटे पाँच। पाँच से इसको काटेंगे, पाँच दूनी दस, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, तो कितना आएगा? दो सौ बारह फारेनहाइट आपकी वैल्यू होगी। जो आपका जल है, जल के क्वथनांक की वैल्यू कितनी होती है? 212 डिग्री फारेनहाइट। कितनी होती है? 212 डिग्री फारेनहाइट और 100 डिग्री सेल्सियस। इसी तरह से केल्विन में भी आप निकाल सकते हैं। ठीक है, चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की तरफ। <clears throat> क्वेश्चन नंबर 10 कह रहा है वाष्पीकरण की प्रक्रिया के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही है? वाष्पीकरण की प्रक्रिया के बारे में आपको बताना है कौन सा कथन सही है। तो वाष्पीकरण की प्रक्रिया कौन सी थी जिसमें द्रव किसमें बदलता था? गैस में। ठीक है, देखते हैं क्या क्या ऑप्शन दिए हैं। तरल अवस्था गैसीय अवस्था में बदल जाती है। दूसरा उसने पूछा है कौन सा कथन सही है। ठोस अवस्था तरल अवस्था में, तरल अवस्था ठोस अवस्था में, गैस अवस्था तरल अवस्था में। देखो ठोस अवस्था तरल अवस्था में बदल रही है, यानी कि ठोस द्रव में बदल रहा है, तो इसको बोलते हैं हम गलन। क्या बोलते हैं? गलन। उसके बाद आप देखेंगे तरल अवस्था ठोस अवस्था में बदल रही है, यानी कि पानी है वो बर्फ बन गया, तो इसको बोलते हैं जमना। उसके बाद गैस अवस्था तरल अवस्था में बदल रही है, यानी कि गैस वाष्प है वो किसमें बदल रही है? लिक्विड में। इस अवस्था को बोलते हैं संघनन या कंडेंसेशन। और तरल अवस्था गैस अवस्था में बदलती है तो इस प्रक्रिया को हम बोलते हैं वाष्पीकरण। क्या बोलते हैं? वाष्पीकरण। तो वाष्पीकरण की प्रक्रिया में तरल अवस्था किस अवस्था में परिवर्तित हो जाती है? गैसीय अवस्था में परिवर्तित हो जाती है। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि आपको सारे क्वेश्चन समझ आ रहे होंगे। फिर भी आपका कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में कि सर मुझे ये क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बारह, निम्न में से कौन सी वस्तु ऊष्मागतिकी के सिद्धांत पर कार्य करती है? ऊष्मागतिकी के सिद्धांत पर कौन सी वस्तु कार्य करती है आपको बताना है। कार की बेल्ट, बॉल पेन, अलार्म घड़ी या स्टीम आयरन। इसका क्या आंसर सही होगा आपको बताना है।
तो इसमें आप देखेंगे जो आपके पास स्टीम आयरन है, आपने देखा होगा जो प्रेस होती है स्टीम की, वो क्या काम करती है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी को heat एनर्जी में कन्वर्ट करती है। मतलब विद्युत एनर्जी को, विद्युत ऊर्जा को किसमें कन्वर्ट करती है? ऊष्मीय ऊर्जा में। और यहाँ ऊष्मा का कॉन्सेप्ट आता है, यानी कि ये ऊष्मागतिकी के सिद्धांत पर कार्य करती है, इसलिए इसका सही आंसर होगा स्टीम आयरन। देख सकते हैं आप, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल 2020 में क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो जो आपका स्टीम आयरन होता है, स्टीम से चलने वाली जो प्रेस होती है, उसका प्रयोग हम वो किसके सिद्धांत पर कार्य करती है, वो सिद्धांत कौन सा होता है, उसका नाम है ऊष्मागतिकी का सिद्धांत। ठीक है, उसके बाद हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बारह, दो सौ तिहत्तर केल्विन वायुमंडलीय दाब पर एक किलोग्राम बर्फ को जल में परिवर्तित करने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा कहलाती है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, डेफिनेशन है पूरी कि जीरो डिग्री सेल्सियस या दो सौ तिहत्तर केल्विन पर, दो सौ तिहत्तर केल्विन का मतलब है जीरो डिग्री सेल्सियस पर एक किलोग्राम बर्फ है, क्या है, आइस, इसको क्या किसमें कन्वर्ट करना है, वाटर, यानी कि जल में कन्वर्ट करना है। तो जल में परिवर्तित करने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को क्या बोलते हैं, ये आपको बताना है।
सबसे पहले आप इस क्वेश्चन में ये देखेंगे कि 273 वायुमंडलीय दबाव लिखा है, जबकि होना चाहिए था 273 ताप पर, यानी कि 0 डिग्री सेल्सियस पर। आप देखेंगे, देखो क्या होता है। सबसे पहले आपके पास बर्फ होगी, बर्फ का तापमान 0 डिग्री सेल्सियस होगा। आप इसको थोड़ा गर्म करेंगे तो गर्म करने पर बर्फ पानी में बदलेगा। पानी यानी कि बर्फ कहती थी आपकी ठोस, पानी कैसा था? पानी भी 0 डिग्री सेल्सियस का होगा, लेकिन पानी द्रव हो जाएगा। उसके बाद आप और तापमान देंगे तो ये पानी ही रहेगा। मान लो 50 डिग्री सेल्सियस का पानी ही है तो ये भी द्रव है। उसके बाद आपने और उष्मा दी 100 डिग्री सेल्सियस, ये अभी भी जल ही रहा, इसका तापमान कितना हो गया? 100 डिग्री सेल्सियस, ये अभी भी द्रव है। आपने और उष्मा दी तो ये उष्मा पाकर 100 डिग्री सेल्सियस के वाष्प में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आप एक चीज़ देख रहे होंगे कि इस वाले प्रोसेस में, किस वाले प्रोसेस में आप देखोगे, इससे इसमें केवल अवस्था में परिवर्तन हुआ है, केवल अवस्था में परिवर्तन हुआ है, क्या ताप में परिवर्तन हुआ है? आंसर है नहीं। तो ऐसी ऊष्मा जो पदार्थ के केवल अवस्था परिवर्तन कराने के लिए आवश्यक होती है उसको बोलते हैं गुप्त ऊष्मा। क्या बोलते हैं? गुप्त ऊष्मा। और यहाँ पर तापमान भी बढ़ा है और यहाँ पर भी तापमान बढ़ा है, ये केवल ऊष्मा है। फिर उसके बाद आप देखेंगे पानी से वाष्प बना 100 ही डिग्री सेल्सियस का, तो ये भी आपकी क्या है? गुप्त ऊष्मा है। ये भी क्या है? गुप्त ऊष्मा। तो आप देख रहे हैं एक ये गुप्त ऊष्मा है जो बर्फ को किसमें बदल रही है? पानी में। एक गुप्त ऊष्मा ये है जो पानी को किसमें बदल रही है? वाष्प में। तो इसका मतलब गुप्त ऊष्मा आपकी दो प्रकार की होती है। एक तो होती है गलन की गुप्त ऊष्मा, गलन की गुप्त ऊष्मा यानी कि किसी भी पदार्थ को ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में उसका ताप बदले बिना जो ऊष्मा दी जाती है उसको बोलते हैं हम गलन की गुप्त ऊष्मा। और वाष्पन की गुप्त ऊष्मा का मतलब ये तो हो गया गलन की गुप्त ऊष्मा। वाष्पन की गुप्त ऊष्मा का मतलब क्या होता है कि किसी भी पदार्थ की किसी अवस्था से, पदार्थ की द्रव अवस्था से वाष्प अवस्था में बिना ताप बदले उसको दी गई ऊष्मा कहलाती है वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा। तो इसमें जो आपका आंसर आएगा वो आएगा गलन की गुप्त ऊष्मा, क्योंकि यहाँ पर आपने आइस लिया है, आइस को पानी में बदला है, यानी कि बर्फ को पानी में बदला है, यानी कि कौन सी ऊष्मा दी है? गलन की गुप्त ऊष्मा। सारी ऊष्मा मैंने आपको समझा दी किस किस तरह से ये ऊष्मा होती है। चलिए देखते हैं next question, question number 13। Question number 13 कह रहा है डैश को उस तापमान के रूप में परिभाषित किया जाता है जिस पर संतृप्ति तक पहुंचने के लिए वायु को ठंडा करना होगा, स्थिर दाब और स्थिर जल वाष्प की मात्रा पर, वायु ताप, पृष्ठीय ताप, औसांक ताप या सापेक्षिक आर्द्रता। इसका सही आंसर आपको बताना है, क्या आंसर इसका होगा।
बताइए इसका क्या आंसर होगा? तो ऐसा ताप आपका कहलाता है ओसांक ताप। क्या कहलाता है ऐसा ताप? ओसांक ताप। तो ओसांक ताप एक ऐसा ताप होता है जिस पर हवा संतृप्त हो जाती है। क्या हो जाती है? हवा संतृप्त हो जाती है, सैचुरेटेड हो जाती है, संतृप्त हो जाती है। तो हवा क्या हो जाएगी? संतृप्त हो जाएगी। ओसांक की मात्रा जितनी ज्यादा होगी, ओसांक जितना ज्यादा होगा, आपकी जो हवा है, वायु है, उसमें नमी की मात्रा उतनी ही ज्यादा होगी। नमी की मात्रा क्या? उतनी ही ज्यादा होगी। अगर ओसांक 50-55 के आसपास है तो आप देखेंगे कि वातावरण शुष्क और आरामदायक वातावरण रहेगा। समझ लो अगर आपका ओसांक, अगर आपका ओसांक 55 है, क्या है ओसांक? 55, तो जो वातावरण है वो शुष्क और आरामदायक रहेगा। या तो 55 हो या 55 से कम हो, तो शुष्क व आरामदायक वातावरण रहेगा, आरामदायक वातावरण रहेगा, जैसे आप मई जून के महीने में देखते हैं। अगर आपके पास 55 और 65 के बीच है, या आप कह सकते हैं कि जो ओसांक है वो 55 से 65 के बीच में है, तो क्या होगा कि आपको चिपचिपा फील होगा। मौसम कैसा लगेगा? चिपचिपा। जैसे आप देखते हैं किसकी गर्मी, जुलाई की गर्मी। उसी प्रकार से अगर ओसांक 65 से ज़्यादा है तो आप देखेंगे कि ओसांक 65 से ज़्यादा का मतलब हवा में नमी की मात्रा क्या होगी? अधिक। हवा में नमी की मात्रा क्या होगी? अधिक होगी। ठीक है, तो इस तरह से क्या होगा कि जो ओसांक होता है वो आर्द्रता से प्रभावित होता है। जितनी ज़्यादा नमी होगी उतना ही ज़्यादा ओसांक होगा, उतना ही ज़्यादा क्या होगा? ओसांक होगा। ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है डैश में उष्मा गर्म पदार्थ से ठंडे पदार्थ में स्थानांतरित होने वाली ऊर्जा का एक प्रकार है। किसमें आपको बताना है उष्मा गर्म पदार्थ से ठंडे पदार्थ में स्थानांतरित होने वाली ऊर्जा का एक प्रकार है। चुंबक, घर्षण, गुरुत्वाकर्षण या उष्मा गतिकी। इसको आपको सही आंसर बताना है, क्या आंसर इसका होगा। देखिए, क्या चुंबक में उष्मा गर्म पदार्थ से ठंडे पदार्थ में होगी? नहीं। क्या घर्षण में कोई गर्म और ठंडे पदार्थ से होगी? नहीं होगी। उसके बाद देखते हैं, क्या गुरुत्वाकर्षण में होगी उष्मा प्रवाहित? नहीं होगी। तो उष्मा प्रभावित किसमें होगी? उष्मा गतिकी में। ठीक है, तो इसका सही आंसर आपका क्या होगा? उष्मा गतिकी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 15।
डैश ने ऊष्मा प्रवैगिकी के पहले दो नियमों को संहिताबद्ध किया और कहा कि ताप का पूर्ण शून्य माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक पाँच डिग्री सेल्सियस है। इन्हें इसके लिए केल्विन तापमान स्केल के नामकरण से जाना जाता है। कौन से हैं, आपको नाम बताना है इनका। तो ये है आपके विलियम थॉमसन। ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन आपको याद रखना है, किसने बताया था? विलियम थॉमसन ने। ठीक है, रॉबर्ट हुक का कोई मतलब नहीं है, बायोलॉजी से रिलेटेड है। ठीक है, तो क्या है इसका? William Thomson. नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसे ऊष्मागतिकी का पहला नियम भी कहा जाता है? तो ऊष्मागतिकी का पहला नियम आपने पढ़ा होगा क्या, कि अगर हम किसी भी पदार्थ को ऊष्मा दें, क्या दें? ऊष्मा, तो वो एक तो कार्य में खर्च हो जाता है और उसकी आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन में। ठीक है, तो इसको हम ऊर्जा संरक्षण का नियम भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? ऊर्जा संरक्षण का नियम। बॉयल का नियम क्या होता है? इसमें प्रेशर और वॉल्यूम कांस्टेंट होते हैं। ठीक है, ये गैस के लिए सत्य होता है। चार्ल्स का नियम क्या पढ़ा आपने? चार्ल्स का नियम आपने पढ़ा वी वेरीज करता है टी पर। और द्रव्यमान संरक्षण का नियम यानी कि अभिकारक और उत्पाद, अभिकारकों का कुल द्रव्यमान उत्पाद के कुल द्रव्यमान के बराबर होता है। मतलब किसी भी अभिक्रिया से पहले का द्रव्यमान और अभिक्रिया के बाद का द्रव्यमान बराबर होगा। यह है आपका वो द्रव्यमान संरक्षण का नियम। तो ऊर्जा संरक्षण का नियम को ऊष्मागतिकी का पहला नियम भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ आप देखेंगे जो ऊष्मा दी है वो संरक्षित है, एक तो किए गए कार्य में खर्च हो जाती है और आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्रह, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं। सेवनटीन में कहा है कि सर्दियों में घरों को गर्म रखने के लिए धूप का उपयोग करने की नवीन अवधारणा क्या कहलाती है, आपको बताना है। गुप्त सौर ऊष्मा, विकिरण ऊष्मा, संवाहक और ऊष्मा और पैसिव सौर ऊष्मा। क्या है इसका आंसर, ये आपको बताना है। क्या इसका आंसर होगा? तो आप देखेंगे जो पैसिव सौर ऊष्मा है, पैसिव सौर ऊष्मा मतलब निष्क्रिय सौर ऊष्मा, क्या नाम है इसका दूसरा? निष्क्रिय सौर ऊष्मा। तो जो निष्क्रिय या पैसिव सौर ऊष्मा है उसमें जो सूर्य है उसकी ऊर्जा का इस्तेमाल घर और इमारतों को गर्म रखने के लिए किया जाता है। दोबारा सुन लीजिए, जो पैसिव सौर ऊष्मा है उसका उपयोग क्या कि, किस काम में किया जाता है? जो इमारत होती है या घर होते हैं उनको गर्म या ठंडा करने में किया जाता है। मान लीजिए गर्मी चल रही है, अब आपको घरों को क्या करना है, ठंडा करना है, तो पैसिव सौर ऊष्मा अवधारणा का प्रयोग करना पड़ेगा। सर्दी है, सर्दी ना लगे, आपको घर की छत वगैरह को गर्म करना है, तो उसके लिए उसको क्या करना पड़ेगा, पैसिव सौर ऊष्मा का उपयोग करना पड़ेगा। ठीक है, इसके लिए क्या करना पड़ता है, जो घर वगैरह होते हैं उसको एक खास अंदाज में, खास डिजाइन से तैयार किया जाता है। ठीक है, और इसमें जो दक्षिण दिशा होती है, साउथ डायरेक्शन होती है, उसमें बड़ी-बड़ी खिड़कियां लगाई जाती है। बड़ी-बड़ी खिड़कियां लगाने का कारण क्या होता है, हवा। ठीक है, उसके बाद इसमें कुछ पेड़ लगाए जाते हैं। पेड़ मतलब ऐसे पेड़ जो छायादार पेड़ होते हैं, उनका प्रया-, उनका प्रयोग किया जाता है। और इसमें जो आप देखेंगे कि जो भी आप घर वगैरह बना रहे हैं उसमें बेहतर इंसुलेशन और वेंटिलेशन का प्रयोग भी किया जाता है। ठीक है, तो इस तरह से आप सौर चिमनी का भी इसके अंदर प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो आप देखेंगे पैसिव सौर ऊर्जा, सॉरी पैसिव सौर ऊष्मा एक बहुत अच्छी टेक्निक है जिसके द्वारा आप क्या करते हैं, घरों को सर्दियों में क्या करेंगे, गर्म रखेंगे और गर्मियों में कैसा रखते हैं, ठंडा रखते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 18, सूर्य पृथ्वी को डैश के माध्यम से गर्म करता है। तो ये मैं आपको पहले भी बता चुका कि ऊष्मा स्थानांतरण की तीन विधियां थी, संवहन तो नहीं होगा, ये तो द्रवों में होता है। ठीक है, तो विकिरण इसमें माध्यम की कोई भी आवश्यकता नहीं होती। तो जो सूर्य होता है वो पृथ्वी को विखंडन मतलब टूटना, ये तो नहीं होगा, मतलब सूर्य जो होता है वो पृथ्वी को विकिरण यानी कि रेडिएशन के माध्यम से क्या करता है, गर्म करता है। क्वेश्चन नंबर देखते हैं 19, गैसीय अवस्था में मौजूद किसी पदार्थ के तापमान या दाब में परिवर्तन के कारण तरल अवस्था में परिवर्तन की प्रक्रिया क्या कहलाती है? ये मैं आपको समझा चुका, देख लेना। अब गैसीय अवस्था में मौजूद किसी पदार्थ के ताप या दाब में परिवर्तन के कारण उसको तरल यानी कि द्रव अवस्था में बदलना है, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं आपको बताना है, जल्दी बताना है कि गैस से द्रव में बदलने को कंडेंसेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कंडेंसेशन यानी कि वाष्पीकरण। क्या बोलते हैं? कंडेंसेशन या वाष्पीकरण। वाष्पीकरण सॉरी कंडेंसेशन या संघनन। वाष्पीकरण क्या होता है? द्रव से किस में बदलना? वाष्प में बदलना। तो इसका सही आंसर होगा संघनन, option number C. Question number twenty, twenty देखते हैं, सीजीएल का क्वेश्चन है। डैश विस्तार के कारण एफिल टावर गर्मियों में अधिक लंबा हो जाता है। ये आपको बताना है किसके विस्तार के कारण एफिल टावर गर्मियों में ज़्यादा लंबा हो जाएगा, ये आपको बताना है। इसका ऑप्शन नंबर ए तापीय, बी प्रवणता, सी गुरुत्वीय, और डी होगा इसका ऑप्शन रासायनिक। तो आपको बताना है किसके कारण ऐसा होता है। तो आपने पढ़ा होगा तापीय परिवर्तन, सॉरी आपने पढ़ा होगा तापीय विस्तार। तापीय विस्तार में क्या होता है, जब गर्मी के दिनों में
आप देखोगे कि जितने भी आपके पास धातु के पदार्थ हो, धातुएं होती हैं, जब आप उसको गर्म करते हैं, धातुओं को क्या करेंगे, गर्म करेंगे, तो जो आपके पास धातु होती है वो गर्म होकर फैल जाती है। इसी के कारण आपने देखा होगा जो तार होते हैं, तार भी फैल जाते हैं, और जितने भी आपने पुल वगैरह जो भी जिसमें भी आप धातु का यूज कर रहे हैं वो गर्मियों में फैल जाते हैं। तो उसका कारण होता है तापीय विस्तार। क्या होता है? थर्मल एक्सपेंशन। थर्मल एक्सपेंशन ये तीन तरह का होता है, मैंने आपको पढ़ाया हुआ है क्लास में, एक लीनियर, एक एरियल और एक वॉल्यूमेट्रिक, यानी कि रेखीय, क्षेत्रीय और आयतनिक। तीन तरह से आपका प्रसार होगा, रेखीय, क्षेत्रीय और आयतनिक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, क्वेश्चन नंबर 21, भौतिकी में वह कौन सा नियम है जो यह बताता है कि तापमान और दाब की समान परिस्थितियों में सभी गैसों के समान आयतन में अणु की संख्या समान होती है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, जिसमें जिसने केमिस्ट्री पढ़ी है अच्छे से वो इसको बता देगा। ठीक है, तो यहाँ पर अणुओं की संख्या का समान रहती है, ऐसी परिस्थिति बतानी है। जैसे चार्ल्स का नियम था, चार्ल्स बॉयल्स का, पहले बॉयल्स का नियम देखते हैं। बॉयल्स का नियम ये कहता है कि PV इक्वल्स टू कांस्टेंट होता है, P मतलब प्रेशर, V मतलब वॉल्यूम। चार्ल्स का नियम ये कहता है V डायरेक्टली प्रोपोर्शनल करता है T के। आवोगैद्रो का नियम क्या बताता है कि N1 one equals to N two, मतलब एक ऐसी परिस्थिति है जिसमें ताप और दाब समान परिस्थितियों में है दो गैसों के लिए और आयतन भी समान है, तो उसके अंदर अणुओं की संख्या भी क्या होती है, समान। कहाँ से? PV equals to N R T, PV equals to N R T. और ओम का नियम आपको पता होगा V equals to I R या R equals to V upon I, ये हमेशा क्या रहता है, कांस्टेंट। V का मतलब वोल्टेज, विभवांतर, I का मतलब धारा। ठीक है, तो ये आपका आंसर होगा आवोगैद्रो का नियम। लोअर पीसीएस का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 22। 22 बताना है क्या है, बर्फ की गुप्त ऊष्मा है। बर्फ की गुप्त ऊष्मा का मतलब है कि आपको बर्फ को पिघलाना है और पानी बनाना है, तो आपको कितनी ऊष्मा उसको चाहिए, उसका आंसर होगा 80 कैलोरी प्रति ग्राम।
कितनी चाहिए? 80 कैलोरी प्रति ग्राम। और अगर पानी से वाष्प में बनाना है, पानी से किसमें बनाना है? वाष्प में, तो उसको चाहिए 540 कैलोरी प्रति ग्राम। देखो यहाँ पर दो ऑप्शन है, 80 किलो कैलोरी प्रति ग्राम या 80 कैलोरी प्रति ग्राम। तो ध्यान से आंसर को टिक करना है आपको, 80 कैलोरी प्रति ग्राम। अगर आपने थोड़ा भी जल्दबाजी में क्वेश्चन को ऐसे ही देखे बिना सारे ऑप्शन को टिक कर दिया तो बहुत 99% चांस हो गए कि आप पहले ऑप्शन को लगा देंगे 80 किलो कैलोरी पर ग्राम, जो कि आपका आंसर गलत हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर 23। 23 कहता है फारेनहाइट पैमाने पर भाप बिंदु क्या है? 32 डिग्री फारेनहाइट, 100 डिग्री फारेनहाइट, 212 डिग्री फारेनहाइट या 80 डिग्री फारेनहाइट। मैंने आपको रिलेशन बताया था ताप के विभिन्न पैमाने में, क्या था? C upon five equals to F minus thirty two upon nine equals to K minus two seventy three upon five equals to R upon four. ठीक है, भाप बिंदु मतलब जल की बात कर रहा है, जल का भाप बिंदु में बेसिकली भाप बिंदु जो होता है, अगर सेल्सियस में बात करते हैं तो 100 डिग्री सेल्सियस होता है। तो सी की, सी का सी अपॉन फाइव और फारेनहाइट यूज करना है तो ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे F minus thirty two upon nine. C की वैल्यू है hundred upon five equals to F minus thirty two upon nine. ये कितना आ गया? बीस बराबर एफ माइनस बत्तीस बटे नौ, इस दो निम अट्ठारह, एक सौ अस्सी बराबर एफ माइनस बत्तीस, तो एफ की वैल्यू आ जाएगी एक सौ अस्सी प्लस बत्तीस, तो कितना हो गया दो सौ बारह। तो एफ कितने फारेनहाइट आएगा? 212 डिग्री फारेनहाइट इसका करेक्ट आंसर होगा। तो भाप बिंदु कितना होता है? 200 डिग्री, दो सौ, दो सौ बारह degree Fahrenheit. Next question, question number 24, चकबंदी लेखपाल का क्वेश्चन है। दो कांच के गिलास एक दूसरे से एक के अंदर दूसरा है, चिपक जाते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अगर आप दो कांच के गिलास लें, उसको इस तरह से चिपकाएं, जोड़े, तो वो दोनों एक दूसरे से चिपक जाते हैं, उन्हें कैसे अलग किया जाता है? क्वेश्चन है, बहुत अच्छा है। नंबर ए, बाहरी गिलास को गर्म पानी में डालकर। नंबर दो, जोरों से पीट पीट कर। नंबर सी है, अंदरूनी गिलास में पानी जो है वो गर्म पानी डालकर। और डी है, गिलासों को शीतल जल में डालकर। तो क्या इसका आंसर होगा, ये आपको बताना है। तो आप देखेंगे जोर जोर से पीट कर तो कोई यहाँ साइंटिफिक साइंस पढ़ रहे हैं आप, क्या इसको पीट पीट कर निकाल सकते हैं? नहीं। देखो क्या होगा, जब वो चिपक गए तो अंदर भी आप गिलास में गर्म पानी नहीं डाल सकते। ठीक है, अब क्या होगा, <clears throat> अब दो क्वेश्चन बचते हैं, एक शीतल जल में डालकर और एक गर्म पानी में डालकर। तो इसका सही आंसर होगा गर्म पानी में डालकर। होता क्या है समझ लीजिए कि जब दो गिलास चिपक जाते हैं तो चिपकने पर उनको अलग-अलग करना किस तरह से अलग करते हैं, उनको गर्म पानी में डाल देंगे। अब आप कहोगे सर गर्म पानी में डालकर क्या होगा, तो जैसे ही आपने उनको गर्म पानी में डुबोया तो क्या हुआ कि दोनों के अंदर जो हवा कैद हुई थी चिपकाने के कारण, जो गिलास एक दूसरे से चिपक गए थे उसमें जो हवा कैद हुई थी गर्म पानी में डालने पर वो हवा क्या होगी, गर्म होगी। और आपको पता है जब हवा गर्म होती है तो वो फैलने लगती है, तो इस तरह से हवा फैलने लगेगी और जैसे ही हवा फैलने लगेगी तो क्या हो जाएगा कि वो दोनों गिलास प्रेशर बढ़ने की वजह से खुद ही खुद अलग हो जाएंगे। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका सही आंसर होगा बाहरी गिलास को गर्म पानी में डालकर। क्वेश्चन नंबर 25 लास्ट क्वेश्चन है आज का आपका, क्वेश्चन नंबर 25। देखते हैं क्या है। नमक को बर्फ के साथ मिलाने में हिमांक क्या होता है। आपने देखा होगा कि बर्फ है, बर्फ में अगर आपने नमक डाल दिया तो क्या वो नमक बर्फ पिघलने लगती है? आंसर है यस। इसका आंसर क्या है? यस, उसकी बर्फ पिघलने लगती है। आपने देखा होगा जितने भी पहाड़ी क्षेत्र होते हैं उस पहाड़ी क्षेत्र पर क्या किया जाता है कि बर्फ़ को, जो रोड पर बर्फ़ जम जाती है उनको पिघलाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? नमक का प्रयोग किया जाता है। तो जो नमक होता है वो पानी में मिलाने पर या बर्फ़ के साथ मिलाने पर बर्फ़ के हिमांक को घटा देता है। क्या कर देता है? घटा देता है। अब हिमांक क्या होता है? जिस पर कोई भी द्रव पदार्थ किस में बदल जाता है? ठोस में, यानी कि पानी या जल किस में बदल गया? बर्फ़ में। तो ऐसा ताप आपका कहलाता है क्या? हिमांक। क्या कहलाता है? हिमांक। तो इसका मतलब उसका हिमांक क्या हो जाएगा? उसका हिमांक घट जाएगा। और आप देखेंगे जो आपके पास जल होगा, जल, उस जल का हिमांक जीरो डिग्री सेल्सियस होता है। कितना होता है? जीरो डिग्री सेल्सियस या बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट। कुछ भी आप याद रख सकते हैं, आपकी मर्जी है, ठीक है। इसी के साथ साथ अगर कोई विलेय भी मिलाया जाता है तो भी उसका हिमांक क्या हो जाता है? कम हो जाता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको क्वेश्चन समझ आए होंगे। अगर फिर भी आपको कोई कन्फ्यूजन है तो आप मुझे मैसेज लिख सकते हैं कमेंट बॉक्स में, ठीक है। हम सभी चैप्टर बारी बारी से देखेंगे इस चैप्टर के। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने सभी दोस्तों में इस चैनल को शेयर कीजिए। धन्यवाद। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, नई क्लास के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, शुभ रात्रि।